हेलो फ्रेंट्स दिस इस एस्पी सिंग एंड वेलकम तू स्मार्टर एवरीड़े डिए फ्रेंट्स बात करेंगे आगरा यूश्टी बियेट सेकेंड डियर जो आपका पेपर थर्ड है समाविशी विद्याले का सरजन क्रियेटिंग एन इंक्लूसिव इसकोल प्यारे दोस् क्लास में आज इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे इसके बाद दो वीडियो और मिलेंगे आपको जिसमें 50-50 कोशन होंगे ठीक है मैं एक से 50 कोशन करा चुका हूं उनको आपने नहीं देखा है तो फटा-फट जाहिए और उनको देखिए उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है चलिए 51 नंबर से सुरू करेंगे कोश्चन यह देखिए यहां तक हो गए है पूरे 51 से सुरू करना है मांसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षन नहीं है बहुत ती कयों समवेगात्मक अपरी पकोता सामाजिक सामन्जस्थता अपने व्यवसाय से संतुस्थ होना, सरवांगेन जीवन वितित करना दिखे जो मानसिक रूप से स्वस्थ विक्ति है उसका लक्षण है वो सरवांगिन जीवन वितित करेगा अपने वेवसाय से संतुष्ठ होगा सामाजिक सामज़स्थ स्ता होगी उसके अंदर लेकिन जो मानसिक रूप से स्वस्थ विक्ति है उसका लक्षण ये नहीं है सम्वेगात्म आप परिपक्वता नहीं होगी उसके अंदर वो परिपक्व होगा आप परिपक्व नहीं होगा मानसिक आश्वस्थता से क्या आशा है मानसिक आश्वस्थता से आशा है बच्चों के उत्तम मानसिक स्वास्थे के लिए विद्याले में अनुसासन होना चाहिए कैसा आतिदिक कठोर लोकतंत्री अनुसासन अनुसासन का ध्यान नहीं रखना चाहिए या फिर प्राकर्तिक अनुसासन तो बच्चों के उत्तम मानसिक स्वास्थे के लिए विद्याल में अनुसासन लोग तंत्री अनुसासन होना चाहिए मांसिक स्वास्थय विज्ञान का महत्तो है परिवारिक छेत्र में बच्चों के विकास के छेत्र में व्यावशाइकम और द्योगिक यह सभी छेत्रों में मांसिक स्वास्थय विज्ञान का अध्यन छेत्र है शामान विक्ति, मानसिक रोगी या शंपून समाज तो मानसिक श्वास्थे विज्ञान के अध्यन चितर है ये सभी है विशिष्ट या असाधारन बालक होते हैं सामान से अधिक बौधिक प्रतिबा शंपन या फिर सामान या औसत गुणों से विचलित गुणों वाले सामान से अधिक योगता एवं उच इस्तर वाले बालक को सिक्ष़ मनुग्यन की भासा में प्रतिबा संपन बालक कहा जाता है ऐसे बालक जो सामाने से अधिक योगिता रखते हैं और उनका इस तर भी उचा होता है उच इस तर वाले जो बालक होते हैं उनसे भी उचा होता है ऐसे बालकों को प्रतिबाश शंपन बालक कहते हैं बढ़ेंगे next question की तरफ प्रतिभा साली बालक बुद्धी लब्दी का सामान से अधिक होता है यह उसकी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष का मतलब होता है कि बुद्धि Leopardy का सामाने से भी उससे भी कम होना का समाजिक शुविधहतिमक बालक को क्या जाएगा बालक कुं को क्या कहा जाता है सामाजिक आश्युविधात्मक बालकों को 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 आश्युविधात्मक बालकों क की मुख्य आवश्यक्ता क्या है शामाजिक अश्विधात्मक बालकों की मुख्य विश्चता है परामर्स और निर्देशन जो शामाजिक अश्विधात्मक बालक होते हैं उनकी मुख्य आवश्यक्ता क्या पूछ रहा है परामर्स उनको परामर्स चाहिए निर्देशन चाह सम्सेत्मक बालकों के जो कारण होते हैं उनको प्रच्षय प्रिशन दारह घ्याद किया जाता है स्म्वेक बर सक्ष hayat बिच्छ था बालकों का क्या होता है वातावर्ण में कहां सामान विद्यालियों में सम्वेगात्मक विक्षिप्त बालकों का व्यावारिक लक्षण होता है आप रसन रहना सम्वेगात्मक विक्षिप्त जो बालक होते हैं उनका व्यावारिक लक्षण क्या होता है आप रसन रहना मंद अधिगामी बालकों की पहचान का मांदंड क्या है? A और B दोनों यानि कि सेक्षिक पलब्दी और मांसिक इस्तर मंद अधिगामी बालकों की पहचान का मांदंड उनकी सेक्षिक पलब्दी और मांसिक इस्तर है यानि कि A और B दोनों का आप्सन सही हो जाएगा चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट कोर्शन की तरफ कोर्शन मर् 69 मन्द अधिगामी बालकों की बुद्धी लब्धी होती है जो मन्द अधिगामी बालक होते हैं उनकी बुद्धी 90 या फिर 90 से अधिक होती है 90 या 90 से अधिक होती है स्वास्थे बादित बालकों का अर्थ होता है अजीर्ण रोक से ग्रस्त होना स्वास्थे बादित बालकों का अर्थ होता है अजीर्ण रोक से ग्रस्त होना स्वास्थे बाधित बालकों का बुद्धी इस्तर सामाने से अधिक होता है जो स्वास्थे बाधित बालक होते हैं उनका जो IQ लेवल होता है वो सामाने से अधिक होता है समयोजन या समंजस्ट का लक्षण नहीं है आसंतुलन, जो आसंतुलन है वो अस्रमायोजन या स्रामंजस्ट का लक्षण नहीं है मौकिक रूप से सीखने की अच्छमता को हम अफेज्या के नाम से जानते हैं ठीक है, मौकिक रूप से सीखने की जो अच्छमता है उसको हम अफेज्या के नाम से जानते हैं बढ़ेंगे नेक्स वोशन की तरफ बाल केंद्रित सिक्षा का सिध्धान्त है बाल केंद्रित सिक्षा का सिध्धान्त हमाया प्रेणा का सिध्धान्त भी है रूची का सिध्धान्त भी है चैन का सिध्धान्त भी है तो यह सभी इसमें है और संhos यह ज्रवां की एफ चिक्षा दर्वसं की देंड है बॉपकल करने केया ज्युक्षा है बढ़ेंगे नेक्स сторशन की तरभ सेउंटी सिक्स नमबर स्रजनात्मक्ता से क्या ततपर है? स्रजनात्मक्ता से ततपर है विक्ति के नवीन कारी करने की छमता स्रजनात्मक्ता का मुख्धत तो क्या है? देखे, स्रजनात्मक्ता का मुख्यतत तो क्या है? स्रजनात्मक्ता का मुख्यतत में हमारी मौलिक्ता, पुनर, परिभाशी करण, स्रजनात्मक उत्पादन, यह सबी ही इसमें आ जाते हैं, ठीक है? विश्चक राष्टर के भाग्य निडायक हैं, यह कतन किसका है? हुमायू कबीर का, कौन से गुण एक स्रजनात्मक संतुलन, टीचर का गुण है, जीवन सक्ती, विशय का पूर्ण ग्यान, यह सबी कौन सा कार एक अध्यापक का मुख्य कार है सिच्छन निरिच्छन गठन ये सभी बढ़ेंगे कोशन नमबर 82 की तरफ अनुसासन को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है अनुसासन को पांच भागों में विभाजित किया जा सकता है सिक्षा के छेतर में सह मित्र परुणाली का विकास कब हुआ? निदानात्मक परिक्षन होता है समूह के अंदरेत बड़ी सिस्टम क्या है? सहमित्र प्रणाली कूसमायोजन के कारण क्या है? कूसमायोजन में हमारा प्राकरतेक, भौतेक, समाजिक यह सबी ही इसमें आ जाते हैं कूसमायोजन में बढ़ेंगे कोश्ट नमबर 88 की तरफ मांसिक मंदित बालकों की पहचान का आधार होता है मांसिक मंदित बालकों की पहचान का आधार सैक्षिक उपलब्दी और बुद्धी लब्दी यह दोनों ही होते हैं मंसिक मंदित बालकों की पहचान के आधार समावीशी सिक्षा स्वास्थे बाधित बालक आर्थ होता है अजीन लोग से गृष्ट ये साथ कोशने पहले भी दे चुके हैं द्रश्टी बाधित के लिए रास्टी सिक्षा स्वनस्थान कहां इस्थित है देहरादून में बालक के मानसिक स्वास्थे में विद्याले की भूमिका क्या है? सारिरिक स्वास्थे रक्षा के उपाय करना, सिक्षक का साहनुभूति पूर्ण विभार, निर्देशन एवं परामर्श की विस्था ये सभी ही भूमिकाएं जो है वह मानसिक स्वास्थे में विद्याले की भ विद्धी है वह परिवार में उपचार है विद्याले में भी उपचार है मुनोवेग्यनिक परिक्षण है यह सभी कि सम्विग आत्मक्त विच्छिप्त बालक समंदित होते हैं किसे से सारिक बादित मन्द अधिगामी या अपरादी इन में से कोई नहीं सवास्थ बादित बालक अक्सर होते हैं मानसिक मंदित या बहबादित जो सवास्थ बादित बालक होते हैं शारिक रूप से बादितों का प्रकार है अस्थी बाधित पिछड़े पन का कारण हो सकता है पिछड़े पन का कारण उनका सारी कारण भी हो सकता है हो सकता है उनको स्वास्तना सही रहता हो हो सकता है मानसिक रूप से परेशान हो या उनमें एट्मोस्फेर का फर्क पड़ रहा हो तो यह सभी हो जाएंगे पिछड़े पर्ण के कारण में ये सभी आ जाएंगे अच्छे सिच्च की निसानी संयम होना चाहिए उत्सा होना चाहिए ये दोनो बढ़ेंगे कोर्श नमर 99 के तरफ विक्तिकू सामन्जस इस्थापित करने में बाधक कारकों का सामना करना पड़ता है परिस्ति जन्न कारक या विभिन विक्तिकत दोस तो विक्तिकू जो सामन्जस इस्थापित करने में बाधक कारक है वह विभिन विक्तिकत दोस है हंड्रेड नमर कोशन पर पढ़ेंगे बालक के मानसिक स्वास्था के लिए कौन सा पारिवारिक कारक जिम्मेदार होता है बालक के मांसिक स्वास्था के लिए माता-पिता का मांसिक स्वास्था होना भी जरूरी है परिवार का सांतिपूर्ण वातरण होना भी बहुत आवश्यक है और माता-पिता का उचित विवहार, शद विवहार यह सभी हमारे बालक के मांसिक स्वास्ता के लिए जिम्मेदार होते हैं तो मैं डिफ्रेंट्स यहां तक हमारे 100 questions complete हो गए है इससे पहले वाली दो classes है जिसमें मैंने 25 questions दिये है और 50 questions इस वाली class में हो गए आपके तो 100 questions complete हो गए वो वीडियो का link description में दिया हुआ है अब हम next class में बात करेंगे 101 से लिकर के 150 तक 50 questions next वाली class में complete करने वाले हैं तो बने रहे हैं चनल पर और चनल को subscribe यूरू को लिजिए अधरवाज notification आपको नहीं जाएगा